नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। कहते हैं कब्ज का दर्द वो ही समझ सकता है जिसके साथ यह समस्या बन गई हो। यदि लंबे समय तक कब्ज की समस्या ठीक नहीं होती है तो रोगी अवसाद में भी आने लगता है। इसके अलावा लगातार कब्ज रहने से पाचन से संबंधित और भी व्याधियाँ होने लगती हैं। इनका मुख्य कारण आजकल की अनियमित जीवन शैली और गलत तरीके से खाने पीने की आदतें होती हैं। तो कब्ज का नाश करके सुबह के समय खुलकर पेट साफ करने के लिए आज हम एक बहुत ही अच्छा घरेलू नुस्खा आपके लिए लेकर आए हैं। इसके बनाने की तरीका हम आपको बता रहे हैं जो बहुत आसान है और आप घर पर ही इसको बहुत आसानी से तैयार कर सकते हैं। इस प्रयोग को तैयार करने के लिए आपको चाहिए हरी सौंफ, अजवाइन, निशोथ, काला नमक, छोटी हरड़, वायविडंग, ये सब चीज़ें 10-10 ग्राम और सनाए के पत्ते 50 ग्राम। इन सब चीज़ों को आप एक साथ लेकर के मिक्सी में डालकर पाउडर बना लें और एयर टाइट शीशी में भरकर रख लें। आपका चूर्ण जो है तैयार हो जाएगा। इसे आपको सोते समय एक चम्मच चूर्ण गुनगुने गर्म पानी के साथ में लेना है। इसके प्रयोग से अगले दिन सुबह पेट खुलकर साफ़ हो जाता है और यह किसी तरह का कोई विकार भी आपको उत्पन्न नहीं करता है। ये सब चीज़ें जो ऊपर हमने बताई हैं ये आपको अपने आसपास किसी जड़ी बूटी वाले के दुकान से आसानी से मिल जाएंगी। तो वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। आपके फीडबैक हमें कमेंट्स के माध्यम से आप दीजिएगा। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को आप दबाएं, जिससे कि हमारी सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंच सकें। फ़िलहाल के लिए इतना ही। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।